यूरीन में ब्लड आना कोई आम बात नहीं है। यूरीन से जुड़ी कोई भी समस्या आपको किड्नी में खराबी का कारण बन सकती है। और समय पर इसका इलाज न लिया गया तो ये जानलेवा भी हो सकती है। आज हम आपको अपनी चैनल Stop Kidney Dialysis में इस बात की जानकारी देने वाले हैं कि अगर आपको यूरीन में ब्लड निकलनी की परिशानी हैं तो आप कौन से उपायों को अपना सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। यूरीन में ब्लड आनी की समस्या को हमितोयूरिय कहा जाता है। ये समस्या आनी के कई सारे कारण होते हैं। जिनमें इसे एक है किड्नी में खराबी आना। जब आपकी किड्नी में खराबी आ जाती है तो इससे आपकी किड्नी के काम में कमी आ जाती है। जिसके फलस्वर और आपको यूरीन में ब्लेड आनी के सम्झया दो प्रकार की होती है। पहली है Gross Hematouria, इस सम्झया में यूरीन में खून की मात्रा अधिक होती है, जिसको सपच्ट रूप से देखा जा सकता है। और दूसरी है microscopic hematuria, इसमें यूरीन की मात्रा बहुत ही कम होती है, जिसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप के अविशक्ता होती है इसका पता जाज त्वारा लगाया जा सकता है लेकिन इन दोनों ही समस्याओं का समय पर इलाज लेना बेहत जरूरी है वरना आपको भारी भुकतान करना पड़ सकता है चलिए अब जानते हैं जिने यूरीन में ब्लड आने की समस्या है उन्हें कौन से घरेलू उपायों को अपनाना चाहिए सबसे पहले आप सुबह खाली पेट, हल्दी और आवला का पानी पी सकते हैं इससे आपको यूरीन में ब्लड निकलनी की समस्या से राहत मिलती है इसके लिए आप रात के समय एक चमच पिसी हल्दी और आवला काट कर कुनगुने पानी में डाल कर रख दें और सुबह इसका सेविन करें दूसरे उपाई के रूप में फिटकरी आपको यूरीन में रख की समस्या को दूर करती है इसके लिए आप रोजाना, सुभा, शान भुनी हुए फिटकरी का पानी पी सकते हैं वहीं तीसरे उपाय में यूरीन में ब्लड रोकनी के लिए आप रोजाना सुभा के समय मुनक्के का पानी भी पी सकते हैं ये भी आपको इस समस्या से राहत दिलाता है इसके अलावा अगर आपको यूरीन में बलड आने के समस्या है तो गेहूं का पानी भी आपके लिए एक अच्छा उपाय है इसके लिए आप गेहूं को रात भर भीगो कर रख दें और सुभा के समय इसमें मिश्री डाल कर इसका सेवन करें इससे आपको यूरीन में बलड आने के दिक्कत में राहत मिलती है अगले उपाय में आप यूरीन में बलड आने के समस्या को दूर करने के लिए जौ का पानी भी ले सकते हैं इसके लिए आप एक ग्लास पानी में जौ डाल कर इसे उबाल ले और जब पानी आधा रह जाए तो इसको ठंडा करके दिन में तीन बार इसका सेवन करें तो ये है यूरीन में ब्लड को रोकने के कुछ खरेलू उपाए लेकिन आपको एक बात का खास ध्यान रखना होगा जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि यूरीन में ब्लड होना किड्नी में खराबी आने का एक बड़ा कारण होता है तो इसके लिए आप सबसे पहले डॉक्टर से संपर्ट करें और उनके कहे अनुसार ही अपने जीवन में इन घरेलू उपायों को शामिल करें ताकि आपको यूरीन में ब्लड आने की सही जानकारी और सही उपचार मिल सकें तो आज के लिए बस इतना है उम्मीद है कि आपको वीडियो में दी गई information बसंद आई होगी अगर आप किड्नी की समस्या से परेशान है तो इसके लिए आप कर्मा आयरवेदा से संपर्ट कर सकते हैं कर्मा आयरवेदा उपचार की इंद्र में आपको किड्नी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और यह उपचार पूरी तरह प्राकर्तिक है जिसका कोई दुष्प्रभाब नहीं होता कर्मा आयरवेदा उप्चार के इंदर में आपको सफल इलाज के साथ-साथ एक बहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है जो आपके स्वास्ते के लिए लाबदायक होती है कर्मा आयरवेदा में आप डालसस और किद्नी ट्रांस्प्लांट जैसी समस्याओं से दूर रहते हैं और पूरी तरह प्राकर्ते के लाज प्राप्त करते हैं अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए सभी के साथ शेर कीजिए ऐसे और इंफर्मिटिव वीडियो उसके लिए हमारे चानल को अभी सब्सक्राइब कीजिए साथ ही आप अपने विचार और सुजाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं अगर आप किड्नी की किसी भी समस्या से परिशान हैं तो आप हमें वाटसप के माध्यम से संपर कर सकते हैं हमारा नमबर स्क्रीन पर मौजूद है आज के लिए वस इतना ही हम आप से फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमशकार